दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले सात सौ निन्यानवे नए कोरोना मरीज, पटना में दो सौ अट्ठाईस नए मामले। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के सात सौ निन्यानवे नए मामले सामने आए हैं। वहीं राजधानी पटना में दो सौ अट्ठाईस नए मामले मिले हैं। बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या सैंतीस सौ बावन हो गई है। आपको बता दें कि बिहार में कुल एक लाख पचास हजार दो सौ दस लोगों की कोरोना जांच हुई, जिसमें सात सौ निन्यानवे नए मामले मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी हेल्थ बुलेटिन के अनुसार अररिया, भागलपुर और गोपालगंज में सत्ताईस सत्ताईस, अररिया में आठ, अरवल में तीन, औरंगाबाद में चार, बांका में छः, भोजपुर में बारह, बक्सर में तेरह, दरभंगा में चौदह, पूर्वी चंपारण में अठारह, गया में सात, जमुई में दस, जहानाबाद में दो और कैमूर और कटिहार में पंद्रह मामले सामने आए हैं। अगली बड़ी खबर, राज्यसभा में गूंजा आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा में धांधली का मुद्दा, सुशील मोदी और आप सांसद ने की ये मांग। जी हां, पिछले दिनों रेलवे की भर्ती परीक्षा आरआरबी और एनटीपीसी के रिजल्ट में कथित अनियमितताओं को लेकर बिहार और उत्तर प्रदेश में हुए प्रदर्शनों का मुद्दा राज्यसभा में उठाया गया है। बिहार से प्रतिनिधित्व करने वाले राज्य सदस्यों ने भर्ती प्रक्रिया में खामियों को दुरुस्त करने, प्रदर्शन के दौरान छात्रों पर दर्ज की गई एफआईआर वापस लेने और बढ़ती हुई बेरोजगारी के मद्देनजर छात्रों के साथ न्याय करने की मांग की है। आपको बता दें कि इस मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी के सुशील कुमार मोदी ने सुझाव दिए हैं कि ग्रुप डी में भर्ती दो चरणों के बजाय एक ही चरण में होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि साथ ही एनटीपीसी की परीक्षा में साढ़े तीन लाख अतिरिक्त परिणाम भी घोषित किए जाने चाहिए। अगली बड़ी खबर, बिहार में लैब टेक्नीशियन की बहाली पर हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, एक सप्ताह के भीतर बहाली को पूरा करने का आदेश। जी हां, बड़ी खबर राजधानी पटना से है, जहां हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को एक सप्ताह के भीतर लैब टेक्नीशियन की नियुक्ति प्रक्रिया को पूरा करने का आदेश दिया है। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने मामले पर सुनवाई करने के बाद राज्य सरकार को यह आदेश दिया है। आपको बता दें कि इक्कीस जून दो हज़ार पंद्रह को बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा बहाली के लिए विज्ञापन निकाला गया था। लैब टेक्नीशियन के पद के लिए सत्रह सौ बहत्तर रिक्तियां थी, बावजूद इसके भी एक भी बहाली नहीं की गई। कोर्ट ने मामले में सख्त रुख अपनाते हुए संबंधित अधिकारियों को एक सप्ताह के भीतर रिजल्ट प्रकाशित करने का आदेश दिया है।
अगली बड़ी खबर, अब bihar में मैट्रिक की तरह होगी नौवीं क्लास की परीक्षा। मैट्रिक से पहले छात्रों के लिए बोर्ड एग्जाम की एक्सरसाइज का नया प्लान 26 फरवरी से होगा एग्जाम। जी हाँ, bihar बोर्ड के स्टूडेंट को नौवीं की परीक्षा भी मैट्रिक की तरह देना होगा। bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। मैट्रिक एग्जाम से पहले स्टूडेंट को बोर्ड की परीक्षा एक्सरसाइज कराने को लेकर ऐसा प्लान किया जा रहा है। bihar विद्यालय परीक्षा समिति के सचिव का कहना है कि मैट्रिक में पहली बार बोर्ड एग्जाम होने से ग्रामीण परिवेश के स्टूडेंट बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। ऐसे में उन्हें मैट्रिक से पहले बोर्ड का अनुभव कराया जाएगा। bihar बोर्ड ने 26 फरवरी से एग्जाम कराने का निर्देश जारी किया है। अगली बड़ी खबर, bihar बोर्ड एग्जाम में पहले दिन 14 जिलों के चौहत्तर परीक्षार्थी निष्कासित, चौदह से इकहत्तर केंद्रों पर लगाए गए हैं सीसीटीवी कैमरे। जी हाँ, bihar बोर्ड की इंटर परीक्षा मंगलवार से शुरू हो गई है। पहले दिन 16 जिलों के मात्र चौहत्तर छात्र निष्कासित हुए हैं। सबसे ज्यादा सत्रह परीक्षार्थी जमुई जिले से निष्कासित हुए हैं। इसके अलावा चार दूसरे के बदले परीक्षा देते पकड़े गए हैं। प्रदेश के चौदह सौ इकहत्तर केंद्रों पर कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए सभी केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। बड़ी खबर, bihar में रद्द होंगे लाखों राशन कार्ड, नहीं मिलेगा अनाज। चेक करें कहीं लिस्ट में आपका भी नाम तो नहीं है शामिल। जी हाँ, एक राशन कार्ड पर 20 से अधिक पारिवारिक सदस्यों के नाम के कारण राज्य के करीब तीन लाख राशन कार्ड संदेह के घेरे में आ गए हैं। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग ने इन राशन कार्ड वाले परिवारों के सत्यापन का आदेश दिया है। सभी जिलों को कहा गया है कि यदि पारिवारिक सदस्यों का सत्यापन नहीं होता तो इन राशन कार्ड को रद्द किया जाए। विभागीय आदेश के आलोक में जिले में ऐसे राशन कार्ड धारी परिवारों की सूची बनाई गई है। मुजफ्फरपुर में करीब दस हजार राशन कार्ड ऐसे हैं जिन पर पारिवारिक सदस्य की संख्या 20 से लेकर 35 तक है। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के निदेशक के निर्देश पर ओएसडी संगीता सिंह ने सभी जिलों को निर्देश जारी किया है। कहा गया कि समीक्षा में यह बात सामने आई कि राज्य के सभी जिले में ऐसे राशन कार्ड की संख्या बहुत अधिक है जिनमें 20 से अधिक पारिवारिक सदस्यों के नाम हैं। इन सभी राशन कार्ड के माध्यम से खाद्यान्न की कालाबाजारी की आशंका है। आज के दौर में एक परिवार के राशन कार्ड में 20 सदस्यों के नाम शामिल होना आश्चर्य का विषय है। अगली बड़ी खबर, bihar पुलिस एसआई 2022 का रिजल्ट हुआ जारी, सैतालीस हजार नौ सौ उम्मीदवार हुए पास। जी हां, बुधवार को BPSSC bihar police SI result 2022 का परिणाम घोषित किया गया है, जहां सैतालीस हजार नौ सौ अभ्यर्थी योग्य घोषित किए गए हैं, जिसमें बत्तीस हजार एक सौ बाईस पुरुष उम्मीदवार एवं पंद्रह हजार सात सौ अठहत्तर महिला उम्मीदवार शामिल है, जबकि अस्सी हजार छह सौ इकचालीस उम्मीदवारों ने परीक्षा में भाग ही नहीं लिया है। उन अभ्यर्थियों को bihar police subordinate service commission के आधिकारिक website B P S S C dot bihar dot N I C dot in पर अपना रिजल्ट देख सकते हैं।
बड़ी खबर, bihar के छात्रों के लिए खुशखबरी, मार्च में bihar के इस विभाग में होगी बम्पर बहाली, गृह विभाग ने दे दी है मंजूरी। जी हाँ, bihar में बहुत जल्द नौ निदेशक, दस उप निदेशक, उनतीस सहायक निदेशक, अंठावन वरीय वैज्ञानिक सहायक, दस उच्च वर्गीय लिपिक, बीस निम्न वर्गीय लिपिक, अठारह चालक, उन्नीस प्रयोगशाला वाहक और इकतीस विसरा या कार्यालय परिचारी के पद पर बहाली होने वाली है। इसको लेकर सरकार की ओर से जल्द विज्ञापन निकाले जाएंगे। दो सौ अठारह पद सृजित किए गए हैं। इन पदों की स्वीकृति गृह विभाग के स्तर से मिल गई है। बड़ी खबर, bihar में एक से दो माह में देखने लगेगा शराबबंदी कानून में बदलाव, मंत्री ने खुद दी है जानकारी। जी हां, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन मंत्री सुनील कुमार ने भी स्पष्ट कर दिया है कि शराबबंदी कानून में संशोधन पर काम चल रहा है, इसे कैसे और बेहतर बनाया जाए इस पर भी मंथन हो रहा है। फिलहाल नए प्रस्ताव को कानूनी रूप दिया जा रहा है। महीने दो महीने में इसके परिणाम सामने आएंगे। सोमवार को सचिवालय स्थित सभागार में प्रेस वार्ता के दौरान मंत्री ने कहा कि कोई भी कानून पत्थर की लकीर नहीं होता है, आवश्यक सुधार होते रहते हैं। स्पिरिट पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाए जाने को लेकर पूछे गए सवाल पर मंत्री ने कहा कि अभी सभी बिंदुओं पर विचार चल रहा है। अगली खबर, लालू की बढ़ सकती है मुश्किलें, 15 फरवरी को आएगा चारा घोटाला का सबसे बड़े मामले का फैसला, लालू समेत 102 आरोपियों को हाजिर होने का आदेश। जी हां, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ सकती है। चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले आरसीए चार सौ चौहत्तर ए नाइन्टी सिक्स में 15 फरवरी को फैसला आएगा। शनिवार को सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने मामले के अंतिम आरोपी की ओर से बहस पूरी होने के बाद फैसले की तारीख निर्धारित की है। 15 फरवरी को लालू प्रसाद समेत 102 आरोपियों की व्यक्तिगत रूप से अदालत में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद समेत 102 लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं। हालांकि आरोपियों की ओर से बहस पूरी होने के बाद भी 2-3 आरोपियों की मौत भी हो चुकी है, लेकिन आरोपियों की ओर से मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने के कारण इसका नाम नहीं काटा गया है। अगली बड़ी खबर, bihar में यदि आपको मिल रहा है कम राशन तो इस नंबर पर तुरंत करें शिकायत। जी हाँ, राशन कार्ड ऐसा एक दस्तावेज है जिसके जरिए आपको सस्ते में राशन मिल जाता है, लेकिन अक्सर देखने को मिलता है कि राशन कार्ड धारकों को डीलर राशन देने में आनाकानी करते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास जो भी उतने में संतोष करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता है। यदि डीलर से आप इस संबंध में कुछ पूछते हैं तो गोलमोल जवाब देकर वो आपको वापस कर देता है। यदि आप आपको डीलर कम राशन देता है तो इसकी तुरंत शिकायत कर सकते हैं। केंद्र सरकार की ओर से राज्य के हिसाब से हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया गया है।
आप इन नंबर पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। बिहार के लोग one eight double zero three four five six one nine four पर कॉल करके राशन कार्ड से जुड़े कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, स्वच्छ बिहार के तहत अब स्कूल में होगी सफाई की पढ़ाई, सिलेबस में जुड़े नए चैप्टर। जी हाँ, बिहार में स्कूल में अब हाइजीन व सैनिटेशन की पढ़ाई होगी। पीने के पानी की सफाई को अब स्कूली बच्चे अपने शिक्षक से जान पाएंगे। कोविड 19 संक्रमण को देखते हुए एनसीईआरटी ने कक्षा तीन से बारहवीं तक के कक्षा के लिए नया चैप्टर जोड़ा है। नए सत्र से इसकी पढ़ाई शुरू की जाएगी। किसी कक्षा में कौन सा चैप्टर होगा इसकी भी जानकारी एनसीईआरटी द्वारा दी गई है। एनसीईआरटी द्वारा छठी से बारहवीं तक की कक्षा में अलग अलग चैप्टर हाइजीन और सैनिटेशन को लेकर दिया गया है। इसके अलावा हेल्थ और फिजिकल एजुकेशन में कक्षा एक से दसवीं तक के चैप्टर में जोड़ा गया है। की सबसे पहले खबर, बिहार में फिर बदला आदेश, अब हल्की सर्दी खांसी पर भी होगी कोरोना की जांच। जी हां, पूरे राज्य में कोरोना जांच में फिर से तेजी लाई जाएगी। राज्य स्वास्थ्य मुख्यालय ने इसका निर्देश सभी जिले के सिविल सर्जन को दिया है। संक्रमण की रोकथाम और सभी संक्रमितों की पहचान के लिए जांच बढ़ाने का निर्देश दिया है। जिले में अभी कोरोना जांच चार हजार तक सिमट गई है। जिलाधिकारी ने रोज आठ हजार सैंपल की जांच कराने का निर्देश दिया था। आपको बता दें कि अब जिनको हल्की सर्दी खांसी है उनकी भी जांच की जाएगी। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय ने निर्देश दिया था कि जिनमें कोरोना के लक्षण होंगे उनकी ही जांच होगी। इसके बाद जंक्शन पर एंटीजन जांच बंद कर दी गई थी। स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय के निर्देश के बाद जिला स्वास्थ्य विभाग रोज सात हजार सैंपल की जांच का लक्ष्य बना रहा है। अगली बड़ी खबर, ट्राई का टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश, प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों को 28 की जगह अब 30 दिनों की रिचार्ज वैलिडिटी देनी होगी। जी हाँ, टेलीकॉम अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों के हक में बड़ा फैसला किया है। ट्राई ने शुक्रवार को सभी टेलीकॉम कंपनियों को मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिन के बजाय 30 दिन देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही टेलीकॉम कंपनी अपने प्लान में अब एक स्पेशल वाउचर, एक कॉम्बो वाउचर पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ रखना होगा। बता दें कि टेलीकॉम कंपनियों के मौजूदा प्लान में 28 दिन की वैलिडिटी होती है, जिसकी वजह से कस्टमर को एक साल में तेरह बार मंथली रिचार्ज कराना होता है। ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी की है। इस नोटिफिकेशन के अनुसार 60 दिनों के अंदर नियमों के आदेश का पालन करने को कहा गया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में 7 फरवरी से स्कूल और कॉलेज को खोले जाने चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।